Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, carburettor के साथ आने वाली बाइक और स्कूटर, इन दोनों में चोक और पेटकॉक वाल्व दोनों को दिया जाता था, लेकिन आज के टाइम पे जो B S six fuel injected bike और स्कूटर आ रहे हैं, इनमें चोक भी नहीं होता है, साथ ही यहाँ पे पेटकॉक वाल्व भी नहीं होता। और ऐसे में बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि इन दोनों को B S six two wheeler से क्यों हटाया गया, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँ कि इन्हें हटाया नहीं गया है। बी एस सिक्स बाइक और स्कूटर में चोक के जगह में ऑटो चोक सिस्टम होता है और पेटकॉक वाल्व की जगह में यहाँ पे fuel pump shut off valve होता है। और इन दोनों के बारे में आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स और वर्किंग प्रोफेशनल्स के करियर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। देखो फ्रेंड्स, एक बेहतर करियर के लिए सिर्फ एक अच्छे कॉलेज से एक अच्छा डिग्री काफ़ी नहीं होता है, जरूरत होता है एक इंडस्ट्रियल स्किल सेट का, जरूरत होता है प्रैक्टिकल नॉलेज का। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए Unacademy लेकर आया है एक मेगा इवेंट जो कि है career assist summit on twelfth of June. इस समिट के अंदर इंडस्ट्री के top speaker from Harley Davidson, Vodafone, ACC cement, Bajaj etcetera से प्रेजेंट होंगे। यहाँ पे कई सारे वर्कशॉप्स भी होंगे और जिनका आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। इन सर्टिफिकेट्स को आप अपने सीवी में अटैच कर सकते हो, LinkedIn प्रोफाइल को भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। यहाँ पे सॉफ्ट स्किल सेशन होंगे जहाँ से आप अपनी पर्सनैलिटी, अपने इंटरव्यू, अपने इंटरेक्शंस को इंप्रूव कर सकते हो। इस सेशन को अटेंड करके आप बहुत सारे प्राइजेस जीत सकते हो, जैसे कि LinkedIn premium subscription worth nine thousand rupees. सभी पार्टिसिपेंट को Interview Prep पे कोर्सेज का एक्सेस मिलेगा, जिससे आप सीख कर अपने जो अगला इंटरव्यू है उसे क्रैक कर सकते हो। और बहुत सारे फंडामेंटल कोर्सेज भी Unacademy के यहाँ पे अवेलेबल है। समिट के दौरान आप टेस्ट भी दे सकते हो, जिसके हेल्प से Unacademy के कोर्सेज पे आपको 25% का स्कॉलरशिप भी मिल सकता है। इन कोर्सेज के जरिए Unacademy मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और Civil इंजीनियर्स को कोर इंजीनियरिंग सेक्टर में जॉब्स क्रैक करने में हेल्प करती है। साथ ही अगर आप मेरे Coupon code DANISH001 को यूज करते हो तो आपको कोर्सेज पे 10% का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक नंबर मिलेगा, उस नंबर में कॉल करके आप Unacademy के कोर्सेज के बारे में ज़्यादा बेहतर तरीके से जान सकते हो। तो सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस समिट के लिए आप जरूर से एनरोल कर ले। पहले मैं आपको चोक के बारे में बताता हूँ। देखो चोक का काम क्या होता है, जब भी हमारे बाइक या स्कूटर का इंजन स्टार्ट नहीं होता है तो जो चोक का नॉब है उसे हम लोग पुल करते हैं, उसे खींचते हैं। और चोक के नॉब को खींचने की वजह से ये होता है कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में हवा कम और पेट्रोल ज़्यादा जाने लगता है। और ऐसे में जब कंबसन स्ट्रोक होता है, हम इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो उस टाइम पे पेट्रोल के जलने की वजह से ज़्यादा पावर प्रोड्यूस होता है, क्योंकि हमने चोक को खींचा हुआ है और ज़्यादा पेट्रोल जल रहा तो वो ज़्यादा पावर भी प्रोड्यूस करता है और वो ज़्यादा पावर इंजन का जो क्रैंकशाफ्ट है उसे घुमा देता है, जिससे कि इंजन स्टार्ट हो जाता है। और जब तक ये जो चोक का नॉब है वो खिंचा हुआ होता है, वो पुल्ड होता है, तब तक क्या होता है कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में हर एक इंटेक स्ट्रोक के टाइम पे ज़्यादा पेट्रोल जाते रहता है और ज़्यादा पावर प्रोड्यूस होते रहता है। और आपने भी गौर किया होगा कि जब इंजन स्टार्ट करते हैं और चोक वाला जो नॉब है वो खिंचा हुआ होता है, उस टाइम पे आप गौर करते हो कि इंजन से ज़्यादा रेस का आवाज़ आता है, इंजन का जो क्रैंक शाफ्ट का आरपीएम है वो बढ़ा हुआ होता है। और जैसे हम लोग जो चोक का बटन है, जो चोक का नॉब, उसे बंद कर देते हैं, उसे पुश कर देते हैं, उससे ये होता है कि इंजन के अंदर में जो एयर और पेट्रोल का मिक्सचर है वो नॉर्मल में आ जाता है, वो आइडियल हो जाता है और इंजन से जो आवाज़ है वो भी नॉर्मल हो जाता है। ये हमारा चोक काम करता है। लेकिन अभी के टाइम पे क्या है कि B S six fuel injected bike और स्कूटर में आपको इस तरह का मैनुअल चोक सिस्टम देखने को नहीं मिलता है। वो इसलिए देखने को नहीं मिलता है क्योंकि अभी के टाइम पे क्या होता है कि इन गाड़ियों में होता है ईसीयू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट, और इंजन कंट्रोल यूनिट इंजन के बहुत सारे फंक्शन को मॉनिटर, सुपरवाइज और कंट्रोल करते रहता है। और ये चोक वाला सिस्टम भी Auto Choke के सिस्टम के हेल्प से जो इशू है वो कंट्रोल करते रहता है। मैं आपको समझाना चाहूंगा कि जैसे ही आप अपने बाइक या स्कूटर के इंजन को स्टार्ट करते हो और अगर इंजन ठंडा होता है तो तुरंत जो इशू है वो Auto Choke सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि इंजन का जो क्रैंक शाफ्ट का आरपीएम है वो शुरू के 30 सेकंड 40 सेकंड डिपेंड करता है कि इंजन कैपेसिटी कितना है, वो बढ़ा हुआ होता है। और जैसे ही एक बार इंजन वार्म अप हो जाता है, इंजन गर्म हो जाता है, तो ऑटोमेटिकली ईसीयू के हेल्प से जो Auto Choke सिस्टम है वो डीएक्टिवेटेड हो जाता है। और खास करके जब आपके बाइक या स्कूटर का इंजन गर्म होता है, ऑलरेडी आपने बहुत ज़्यादा चला दिया, फिर इंजन को बंद किया, फिर दोबारा स्टार्ट करते हो, तो उस टाइम पे चूंकि इंजन स्टार्ट होता है, इंजन गर्म होता है, और इस वजह से क्या होता है कि उस टाइम पे Auto Choke सिस्टम एक्टिवेटेड नहीं होता या बहुत ज़्यादा तो दो से पाँच सेकंड के लिए एक्टिवेटेड होता है। तो ये सब कुछ अब मैनुअली कंट्रोल नहीं होता है, ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉनिकली ईसीयू के हेल्प से ये सब अब कंट्रोल होता है। और वैसे Auto Choke सिस्टम के ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया जहां पे मैंने ओबीडी कनेक्टर के हेल्प से आपको लाइव डेमो करके दिखाया था कि कैसे Auto Choke सिस्टम काम करता है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी क्या हो गया कि चोक जो मैनुअल वाला है वो हट गया, अब आ गया ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल जो है Auto Choke सिस्टम है वो आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर बात हो गई चोक की। अब अगर हम लोग बात कर ले पेटकॉक वाल्व की, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बेसिकली तीन पोजीशन होता है, ऑन का, ऑफ का और रिजर्व का पोजीशन होता है। और जब हमें अपनी बाइक को लंबे समय तक पार्क करना होता है तो हम क्या करते हैं, इसे ऑफ कर देते हैं, जिससे पेट्रोल टैंक से कोई भी पेट्रोल आगे कार्बोरेटर तक नहीं जाता। जब पेट्रोल ज़्यादा होता तो हम इसे ऑन के पोजीशन पर रखते हैं। जब पेट्रोल रिजर्व में आ जाता है, रिजर्व से कम हो जाता है, तो हम लोग इस पेटकॉक वाल्व के नॉब का जो है इसे रिजर्व में ले आते हैं और इस तरह से हम लोग इसे मैनुअली ऑपरेट करते रहते हैं। लेकिन अगर हम लोग बी एस सिक्स की बात करें तो यहाँ पे पेटकॉक वाल्व मैनुअली वाला नहीं होता। जरूरत इसलिए नहीं होता है क्योंकि यहाँ पे सब कुछ ईसीयू के हेल्प से कंट्रोल होता है। तो जब हम अपने बाइक या स्कूटर को नहीं चला रहे होते तो ईसीयू क्या करता है कि जो हमारा फ्यूल पंप मोटर है और जो फ्यूल पंप सेंसर है, इनके हेल्प से क्या करता है कि जो शट ऑफ वाल्व है उन्हें बंद कर देता है, जिससे कि पेट्रोल टैंक से कोई पेट्रोल आगे फ्यूल लाइन तक नहीं जाता है। वहीं जब हमारा जो पेट्रोल है वो कम हो जाता है या ज़्यादा हो जाता है, उसी के अकॉर्डिंग जो ईसीयू है वो फ्यूल पंप के हेल्प से इसे रेगुलेट करते रहता है। और यहाँ पे बिल्कुल जरूरत नहीं होता कि हम मैनुअली अपना जो फ्यूल पंप है या जो फ्यूल लाइन है उसे ऑन ऑफ रिजर्व करते रहे, इस चीज़ का जरूरत नहीं होता। और इस वजह से भी जो पेटकॉक वाल्व है उन्हें B S six fuel injected bike और स्कूटर से हटा दिया गया। यहाँ सब कुछ ई सी यू के हेल्प से ऑटोमेटिकली कंट्रोल होता है। तो फ्रेंड इसको लेकर बहुत से लोगों को डाउट होता था कि क्यों चोक को हटा दिया गया, क्यों पेटकॉक वाल्व को हटा दिया। इसलिए हटा दिया गया क्योंकि यहाँ पे इनका रिक्वायरमेंट अब नहीं है। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.